दोस्तों सभी को नमस्कार हमारे ETC Information चैनल में आपका पुनह स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं हमारे महान वैज्ञानिक आर्यभट के बारे में वीडियो को शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारे अपडेट्स आपको मिलते रहे तो चलिए शुरू करते हैं आर्यभट एक प्राचीन भारतिय गणितग्य और खगोल शास्त्री थे जिन्होंने पांचवी और छेठी शताब्दी के दौरान गणित और खगोल विज्ञान के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया था आर्यभट का जन्म 476 इस्वी के आसपास कुसुमपुरा, वर्तमान पटना, बिहार, भारत में हुआ था माना जाता है कि कुसुमपुरा उनके समय में शिक्षा का एक महत्वपूर्ण केंद्र था उनका सबसे प्रसिद्ध कार्य आर्यभटीयद है, जो काव्यात्मक रूप में लिखा गया एक संस्कृत खगोलिय ग्रंथ है, जिसमें 118 श्लोक हैं इसमें विभिन गणितिये और खगोलिय सिध्धान्थ शामिल हैं आर्यभट से पहले के भारतिय गणित में अक्सर शब्द अंकों का उप्योग करते हैं, लेकिन आर्यभटीय देवनागरी अंकों के साथ सबसे पुराना मौजूदा भारतिय कार्य है अर्थात, उन्होंने संख्याशब्द बनाने के लिए देवनागरी वर्ण माला के अक्षरों का उप्योग किया, जिसमें व्यंजन अंक दर्शाते थे और स्वर स्थानिय मान दर्शाते थे गनितिय योगदान की बात करे, तो आर्य भट ने आर्य भटीय में कई गनितिय अवधार्नाओ और तक्नीकों की शुरुवात की उन्होंने शूनी की अवधार्ना, स्थानीय मान प्रणाली और द्विगात समीकर्णों को हल करने के तरीकों पर चर्चा की उन्होंने त्रिकोनमिती में भी महत्वपून प्रक्ती की, साइन फुक्षंस की तालिकाय प्रदान की और ग्रहों की स्थिती की गणना करने के लिए साइन के उपयोग की व्याख्या की हमारे आर्यभट के खगोलिय योगदान भी लाजवाब है आर्यभट ने सौर मंडल का एक हेलियोसेंट्रिक मॉडल प्रस्तावित किया जहां उन्होंने अपने समय के प्रचलित भुकेंद्रिक मॉडल को चुनोती देते हुए कहा कि प्रिथवी अपनी धुरी पर घुमती है और सूर्य की परिक्रमा करती है उन्होंने एक सौर वर्ष की अवधी 358 दिनों के रूप में की जो आधुनिक मूल्य 365 दिन के काफी करीब है माना जाता है कि आर्यभटिय के अलावा आर्यभट ने आर्यसिध्धांत नामत एक और रचना लिखी थी उनके कारियों ने बाद के भारतिय गणितग्यों और खगोल विदों के साथ साथ दुनिया भर के विद्वानों को भी प्रभावित किया भारत में गणित और खगोल विज्ध्यान के विकास में आर्यभट का योगदान मूलभूत था उनके तरीकों और सिध्धान्तों ने बाद के विद्वानों के लिए आगे विस्तार करने के लिए आधार तयार किया और उनकी विरासत को भारत और दुनिया भर में मनाया जाता है एतिहासिक संदर्भ की बात करे तो आर्यभट ऐसे समय में थे जब भारक बॉध्धिक और वैज्ञानिक प्रक्ति का केंद्र था उनके काम ने न केवल उनके यूग के ज्यान में यूगदान दिया बलकी बाद की शताब्दियों में वैज्ञानिक विचार के पाठ्यक्रम को भी प्रभावित किया तो ये थे हमारे आर्यभट मुझे आशा है आपको ये विडियो अच्छा लगा होगा चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना न भूले अगली बार तक अलविदा